Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, सभी NEET स्टूडेंट्स के लिए एक बड़ा official update एनटीए की तरफ से जारी किया गया है। NEET पोस्टपोनमेंट को लेकर बड़ी खबर आ रही है, तो सभी बच्चे इस न्यूज़ को पूरा देखें एंड तक। और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या नए हैं चैनल पर, तो सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन बटन के साथ, ताकि आने वाली हर अपडेट आपको सबसे पहले मेरे चैनल पर मिल सके। तो चलिए दोस्तों बता देते हैं, सबसे पहले NEET रजिस्ट्रेशन जो कि आज एंड हो रहा है, neet UG 2023 का रजिस्ट्रेशन आज आखिरी डेट है, जो कि फिर से ओपन हुए थे NEET dot N T A dot N I C dot I N पर। तो बच्चे ये जानना चाहते हैं अगर आज रजिस्ट्रेशन बंद हो गया, इसके बाद भी कई बच्चे ऐसे हैं जो अभी भी रजिस्टर नहीं कर पाए हैं। कुछ बच्चे ट्वेल्थ बोर्ड थे, उनका एग्जाम का रिजल्ट नहीं आया है। बहुत सी प्रॉब्लम्स हैं जिनकी वजह से NEET की जो एग्ज़ाम डेट है 7 मई, उसको पोस्टपोन करने का विचार किया जा रहा है। तो एनटीए ने क्या अपडेट दिया है, क्या ट्विटर पे अभियान चल रहा है, पूरी अपडेट आपको देने जा रहे हैं, तो देख लेते हैं। While NTA will be closing NEET UG 2023 registration today, students ask for postponement in view of a steady rise in COVID cases in India and the general lack of time to prepare. COVID cases बहुत तेज़ी में बढ़ रहे हैं और लोगों को कम टाइम मिल रहा है प्रिपरेशन का, क्योंकि रजिस्ट्रेशन अभी तक हुए हैं। अब आप देखा जाए तो अप्रैल ख़त्म होने को आ रहा है और 7 मई को एग्ज़ाम है। ऐसे में क्या 7 मई को एनटीए एग्ज़ाम करा पाएगा? बिल्कुल भी नहीं। आपको बता दूं 100% NEET का एग्ज़ाम पोस्टपोन होने वाला है। सभी बच्चे इस वीडियो को पूरा देखें, मैं पूरा रीज़न बताने वाली हूँ। सबसे पहले इस बार रजिस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा हुए हैं। 15 अप्रैल को NEET का application form यानी आज जो है रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएंगे। Candidate that wish to appear for the NEET UG exam on 7 May is nearly 499 exam cities can apply. Official website neet dot N T A dot N I C dot I N. ठीक है, अब आपको बता दूं लास्ट डेट 13 अप्रैल थी, लेकिन इसको बढ़ाया गया है। अब the NTA will not be opening a correction window for NEET UG and has asked students to be careful while filling the form. NEET UG 2023 online application forms once submitted successfully cannot be cancelled or withdrawn. The agency has not announced a specific date for the NEET UG admit card. NEET UG का जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो रहा है, लेकिन इस बार आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिल पा रहा है एग्ज़ाम और application form के बीच में। दूसरी चीज़ Admit Card की तो अभी कोई भी अपडेट आई ही नहीं है, और आपने अगर एक बार application form सबमिट कर दिया तो उसमें अब करेक्शन का आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा।
अब neet UG पोस्टपोनमेंट की बात कर ले, ट्विटर पे बच्चे पूछ रहे हैं कि क्या NEET postpone होगा। वेल, आपको बता दूं पूरे चांसेस हैं जिस तरीके से कोविड केसेस इंडिया में फैल रहे हैं। Some ask NTA to postpone the NEET UG 2023 exam by a month or two, while others express their frustration regarding the situation. अगर ये एग्ज़ाम postpone होगा तो किस डेट को होगा, किस महीने में होगा? वेल, जुलाई के पहले ये एग्ज़ाम नहीं कंडक्ट कराया जाएगा। तो अब जो डेट बन रही है NEET एग्जाम की, there is a request to postpone the NEET UG exam 2023. 12th grade students who gave the board in 2023 are only getting 1 month preparation time. This exam is for future doctors ready to sacrifice their everything, please reconsider. तो ऐसा पीएमओ इंडिया को लिखा गया है, ट्वीट किया गया है। इसके अलावा बोला गया है exam should be postpone till July, जो कि मैंने पहले ही आपको बताया कि कोविड केसेस भी दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं, तो ये पीक पर होगा, मई में तो पीक पर होगा कोविड, तो ये एग्जाम जुलाई के पहले नहीं होगा। अगर आपको कोई भी क्वेरी हो आप मुझे आ, कमेंट कर सकते हैं और आप भी ट्विटर पर जाकर ट्वीट कर सकते हैं। इसके आ, आप इसको जितना से ज़्यादा शेयर करेंगे उतने बच्चे जो इसमें जुड़ेंगे इस अभियान में और उतनी ही ज़्यादा पावर मिलेगी इस ट्विटर अभियान को। तो अगर आप चाहते हैं NEET postpone हो जाए और आपको और ज़्यादा टाइम मिल जाए प्रिपरेशन का, तो इसको और इस वीडियो को शेयर करिए। अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.